सो हाई गाइस आज हम SolidWorks के अंदर इस वाला असाइनमेंट करेंगे। इससे पहले हमने ये वाला किया था, उससे पहले ये वाला किया था, उससे पहले ये वाला किया था और उससे पहले ये वाला किया था। ओके तो आज हम ये वाला करेंगे, उसके बाद ये वाला है। और भी एक्चुअली हम स्केच पर फोकस कर रहे हैं कि आप कितने अच्छे यहाँ पर स्केच कर सको। ओके पैड फैड पर छोड़ो थिकनेस वगैरह वो हम बाद में देखेंगे। यहाँ पर स्केच कितना अच्छे से कर सकते हो वो हम देखेंगे। इसको थोड़ा ना मिनिमाइज कर लेते हैं। तो इसको एडजस्ट करने के बाद हम यहाँ पर इसका शुरुआत कैसे करेंगे? फीचर्स पर जाके यहाँ पर डायरेक्ट एक्सक्लूड पर क्लिक करेंगे ताकि आखिर में हमें करना ना पड़े। मैं जो जो बोल रहा हूँ वो फास्ट वीडियो पर मैं समझाया था प्लेलिस्ट के अंदर, नीचे प्लेलिस्ट का लिंक होगा, आप चेक करो। उसके बाद मैं यहाँ पर चरखी घुमा के यहाँ पर सर्कल सिलेक्ट हो गया क्या? अच्छा सिलेक्ट हो चुका है तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये देखो यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ पर डायमेंशन पूछ रहा है तो ये कैसे दोगे SolidWorks के अंदर? पिछला वीडियो देखो मैंने बताया था। अगर पिछला वीडियो पर नहीं मतलब मुझे याद नहीं है, मैं पिछला वीडियो पर बताया था या उससे पिछला वीडियो पर बताया था। ओके कंफर्म मैं पिछले दो वीडियो पे मैं बताया था। ओके तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसका पूरा डायमीटर वगैरह कुछ दिया है क्या? अच्छा यहाँ पर डायमीटर थर्टी दिया है तो मैं थर्टी दबा के एंटर मारूंगा, हो गया हमारा काम। उसके बाद फिर से इसको क्लिक करो, क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पर एक सर्कल लो, फिर से यहाँ पर बाहर वाले का डायमीटर वगैरह कुछ नहीं दिया है। अच्छा यहाँ पर शायद फोर्टी है, मुझे ना समझ नहीं पा रहा है, यहाँ पर जीरो फोर भी है ऐसा कुछ दिखा रहा है। एक्चुअली यहाँ पर फोर्टी एट लिखा हुआ है। ओके तो क्योंकि मैंने यहाँ पर रिवर्स कैलकुलेशन किया तो 48 देने से यहाँ पर होता है, क्योंकि रिवर्स कैलकुलेशन क्या किया, यहाँ पर देखो डायमीटर दिया है और यहाँ पर ये जो आर्क है इसका भी यहाँ पर रेडियस दिया है। तो इस तरह से मैं कुछ प्लस माइनस करके यहाँ पर मैं 48 पता लगा, तो मैं यहाँ पर 48 दबा के यहाँ पर एंटर मारूंगा। अच्छा यहाँ पर एक बार क्लिक कर दो। अच्छा ऐसा हो गया ना, कोई बात नहीं। यहाँ पर आप फिर से इसको चेक करके यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर फोर्टी एट दबा के मैं एंटर करूँगा। एंटर मारने के बाद यहाँ पर ये सही तरह से आ गया शायद, रीअरेंज होने में थोड़ा अच्छा आ गया। उसके बाद मैं इस लाइन को सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद इसको मैं कंस्ट्रक्शन लाइन में कन्वर्ट कर दूंगा ताकि इसका मतलब सिर्फ मैं रेफरेंस के लिए यूज़ कर सकूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर सेक्शन लूँगा, सेंटर सेक्शन वाला ही ले लो। उसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर जाऊँगा, ऊपर से कुछ ऐसा करूँगा। ऐसा करने के बाद ओके इस तरह से आऊँगा। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से सेक्शन ले लूँगा। दो सेक्शन लेना पड़ेगा, एक लूँगा और उसके बाद अंदर अच्छा ऑफसेट भी कर सकते हो, पर मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, क्या फ़र्क पड़ता है। यहाँ पर मैं फिर से इसी पॉइंट से क्लिक करके इसी पॉइंट पर आऊँगा, ओके, ताकि पॉइंट पर कोइंसाइड नहीं हो रहा, हम बाद में कर देंगे। उसके बाद इस तरह से कर लेते हैं। ओके, करने के बाद हम पर टिक करेंगे। टिक करने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको कंट्रोल और मिडिल माउस दबा के थोड़ा सा एडजस्ट करो। एडजस्ट करने के बाद यहाँ पर हम डायमेंशन देंगे। डायमेंशन देने के बाद ये जो यहाँ पर जो लाइन है इस लाइन को क्लिक करेंगे, सेंटर लाइन को क्लिक करेंगे, उसके बाद इस पॉइंट को क्लिक करेंगे। उसके बाद देखो एंगल में शिफ्ट हो जाएगा। एंगल यहाँ पर क्लिक करूंगा, एंगल कितना दिया हुआ है यहाँ पर टोटल थर्टी और थर्टी मतलब सिक्सटी दिया है, तो हम यहाँ पर सिक्सटी दबा के एंटर मारेंगे। इस तरह से हो गया। उसके बाद ओके, हो गया हमारा काम। उसके बाद हम यहाँ पर इन दोनों जो कोइन इन दोनों जो सर्कल है ना इन दोनों सर्कल का सेंटर हम कोइंसाइड करते हैं। इसको क्लिक करेंगे कंट्रोल दबा के हम इसको भी क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर इसको कोइंसाइड का कुछ ऑप्शन तो आना चाहिए यहाँ पर। आ, अच्छा मैं यहाँ पर ना एक बार इसको एस्केप मारता हूँ। एस्केप मारने के बाद फिर से मैं इसको क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पर इस पॉइंट को भी क्लिक करूँगा कंट्रोल दबाने के बाद। यहाँ पर हाँ अब कोइंसाइड ऑप्शन आ रहा है। पहले शायद कुछ सिलेक्टेड था। ओके आ गया। उसके बाद हम क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद तुम क्या करो, यहाँ पर एक सेंटर लाइन ले लो। अच्छा सेंटर लाइन लेने की कोई जरूरत नहीं है, हम इसका सेंटर पॉइंट जानते हैं तो सेंटर पॉइंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद कंट्रोल दबा के हम इस यहाँ पर जो सेंटर पॉइंट है इसको भी क्लिक करेंगे। उसके बाद हम इसको वर्टिकल कर देते हैं। यहाँ पर वर्टिकल वगैरह कुछ नहीं आ रहा है क्या? ओफो, यहाँ पर अच्छा नहीं आ रहा, तो हम यहाँ पर एक लाइन लेना होगा। तो तुम यहाँ पर सेंटर लाइन ले लो। सेंटर लाइन लेने के बाद तुम यहाँ पर इसको कंस्ट्रक्शन पर कर दो। उसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करके इसको सीधा ऊपर उठा देता हूँ। देखो जब ये सीधा है तुम कैसे समझोगे, यहाँ पर देखो एक यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं, यहाँ पर रिलेशन दिखा रहा है। ओके, एक येलो कलर का। उसके बाद कर दूंगा। उसके बाद मैं इसको इसका मार दूंगा। इसका मारने के बाद इसको क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद कंट्रोल दबा के इस लाइन को क्लिक करूंगा। उसके बाद यहाँ पर कोइंसाइड का ऑप्शन, हाँ कोइंसाइड आ रहा है। हाँ अब ये एकदम बीच पर आ चुका है। ओके, या तो आप सिमेट्रिक भी कर सकते थे, कोई फर्क नहीं पड़ता अगर बीच का ऑप्शन ना मिले तो। उसके बाद यहाँ पर जो रेडियस वगैरह है, यहाँ पर मैं स्मार्ट डायमेंशन पर जाऊँगा, इस पर क्लिक करूंगा और इस पर क्लिक करूंगा। उसके बाद इस तरफ आऊँगा। ओके, इस तरफ आ रहा है क्या यहाँ पर? अच्छा हाँ आ रहा है। इसको मैं, ओफो क्या प्रॉब्लम है यार, इसको एस्केप करो। ओके, इसको एस्केप मारो। एस्केप मारने के बाद ये जो यहाँ पर पॉइंट है इस पॉइंट को और यहाँ पर इस पॉइंट को क्लिक करो। क्लिक करने के बाद इधर हाँ अब आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ट्वेल्व है डायमीटर दिया है, तो हम यहाँ पर ट्वेल्व देंगे। ट्वेल्व देने के बाद यहाँ पर एंटर मारते हैं, देखते हैं क्या होता है। ओके, अब एकदम परफेक्ट हो गया। उसके बाद हम इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये वाला पॉइंट को क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से इधर ले आएंगे। इसका यहाँ पर सिक्स दिया है डायमीटर, तो हम यहाँ पर सिक्स देकर एंटर मार रहे हैं। हो गया हमारा काम। ओके, लगभग हमारा एट नाइन्टी नाइन्टी परसेंट काम तो कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हम सिर्फ यहाँ पर पैटर्न करेंगे। उसके बाद यहाँ पर कुछ आर्क फिलेट वगैरह ऐसे जो भी कुछ है कर देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इन दोनों को ऐसे सिलेक्ट करेंगे। ओके, हम ग्रीन सिलेक्शन का यूज़ कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर डायमेंशन में सिलेक्शन कोई बात नहीं, इसका ग्रीन सिलेक्शन के इस तरह से ग्रीन सिलेक्शन ब्लू सिलेक्शन क्या फंड है उसमें पिछले वीडियो पर बताया था। यहाँ पर मैं सर्कुलर पैटर्न पर क्लिक करूंगा। उसके बाद यहाँ पर सेंटर पॉइंट में ऑलरेडी है एक दो तीन चार चार भी है, एकदम सब कुछ परफेक्ट ही है। परफेक्ट है ना? हाँ एकदम परफेक्ट ही है। तो हम यहाँ पर सिर्फ इसको टिक मार देते हैं। कुछ गलती तो नहीं कर रहे हैं ना यहाँ पर? आ, सब कुछ सही तो है। मैं यहाँ पर टिक मारता हूँ। टिक मारने के बाद उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर फिलेट वाला ऑप्शन है, इस फिलेट वाला ऑप्शन को ले लो, या फिर तुम्हें थ्री पॉइंट सर्कल को भी ले सकते हो। उसके बाद हम यहाँ पर जूम करेंगे। जूम करने के बाद हम इसको क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस मेन सर्कल को क्लिक करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा इस तरफ नहीं हो रहा, एक सेकंड, फिर से मैं यहाँ पर आर्क को लेता हूँ, थ्री पॉइंट आर्क, इसको मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद इस पॉइंट को क्लिक करता हूँ। उसके बाद इस तरफ ऐसे झुका देता हूँ। झुकाने के बाद मैं क्या करूँगा, इस तरफ़ भी सेम करूँगा। ये इस पॉइंट को क्लिक करूँगा, उसके बाद यहाँ पर इस पॉइंट को क्लिक करूँगा, उसके बाद इस तरफ़ ऐसे झुका दूँगा। ओके, उसके बाद हम इसके मारते हैं, इसके मारने के बाद इसका रेडियस पहले ले लो। ओके, यहाँ पर हम स्मार्ट डायमेंशन पर जाके यहाँ पर क्लिक करते हैं, क्लिक करके ऐसे खींचेंगे। खींचने के बाद इसका रेडियस टू है तो हम यहाँ पर रेडियस मांगेगा तो टू दबा के हम एंटर मार देंगे। ओके, इसको डायरेक्ट तुम इक्वल भी कर सकते हो। इक्वल कैसे करोगे मैं दिखा देता हूँ। इसके मारो, इसके मारने के बाद इसको तुम सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल दबा के इसको भी यहाँ पर सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर इक्वल नाम का एक ऑप्शन आएगा, देखो इक्वल दोनों तरफ़ ही सेम रेडियस हो जाएगा। ओके, यहाँ पर टिक मार दो। टिक मारने के बाद यहाँ पर तुम ग्रीन सिलेक्शन से इन दोनों को सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर टेंजेंट पर सिलेक्ट करो, टेंजेंट हो गया। उसके बाद फिर से इन दोनों को सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर टेंजेंट पर क्लिक करो, ये भी टेंजेंट हो गया। उसके बाद हमें इन दोनों को भी थोड़ा सा ध्यान से जूम करो, इन दोनों को भी यहाँ पर तुम जूम करो, क्लिक करो। ओके, यहाँ पर ऐसे टेंजेंट कर दो। उसके बाद इन दोनों को मैं ग्रीन सिलेक्शन कर रहा हूँ इसलिए पूरा सिलेक्ट हो जा रहा है, नहीं तो अगर तुम इस तरफ से ब्लू सिलेक्शन करोगे तो ये पूरा सिलेक्ट नहीं होगा। देखो मैं ब्लू सिलेक्शन करूँगा तो तुम्हें इसको पूरा कवर करना होगा तो सिलेक्ट होता है। ओके, तो ब्लू सिलेक्शन का यही फंडा है, पर ग्रीन सिलेक्शन में अगर एक भी पोर्शन टच हो जाए ना तो भी वो सिलेक्ट हो जाता है। यहाँ पर मैं टिक करता हूँ, टिक मारने के बाद इसको थोड़ा सा फिट टू विंडो कर देता हूँ। उसके बाद थोड़ा सा जूम करके इसको मैं सिलेक्ट करूंगा। उसके बाद कंट्रोल दबा के इसको भी मैं सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पर फिर से यहाँ पर सर्कुलर पैटर्न पर जाऊंगा। उसके बाद यहाँ पर अच्छा बीच पर तो बाय डिफॉल्ट ले लेता है और यहाँ पर चार भी बाय डिफॉल्ट ही रहता है, तो कुछ भी हमें करने की जरूरत नहीं है, इसको सिर्फ टिक मार दो। टिक मारने के बाद देखो यहाँ पर ब्लू ब्लू हो रहा है, तो तुम यहाँ पर कोई भी दोनों पॉइंट जैसे इन दोनों को मैं तुम यहाँ पर ऐसे क्लिक करके यहाँ पर टेंजेंट वाला ऑप्शन कहाँ गया, टेंजेंट पर क्लिक करो। उसके बाद इसको भी ये हो गया। उसके बाद इन दोनों को भी सिलेक्ट करके यहाँ पर टेंजेंट पर क्लिक करो, तो देखो ये पूरा एक्चुअली ब्लैक हो जाता है। ये कैसे पता चला कि इसको भी दोनों जगह पर करने से पूरा ब्लैक हो जाता है, इसी को कहते हैं एक्सपीरियंस। ओके, उसके बाद हम यहाँ पर ट्रिम पर क्लिक करेंगे। ट्रिम पर क्लिक करने के बाद जो जो अनवांटेड चीज़ है उसको हम ट्रिम कर देंगे। यहाँ पर पावर ट्रिम पर क्लिक करो, उसके बाद डायरेक्ट इसको इस तरह से ए, क्या कर रहा है यार, अच्छा ऐसा नहीं हो रहा तो तुम लास्ट को क्लिक करो, ट्रिम टू डिस्टेंस, मैं इसको ट्रिम करूँगा। उसके बाद यहाँ पर this item will be destroy short entity will to continue. अच्छा मैं ओके करता हूँ तो ट्रिम हो जाएगा। फिर से इसको भी ट्रिम करता हूँ, इसको भी मैं ट्रिम कर देता हूँ और इसको भी मैं ट्रिम कर देता हूँ। यहाँ पर एक्चुअली रेडियस वगैरह गायब हो चुका है इसलिए बोल रहा था। ओके, इसको मैं फिर से यहाँ पर क्लिक जूम करके, अगर तुम पूरा यहाँ पर नहीं हिलाओगे कुछ भी तो यहाँ पर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। हाँ हाँ एक्चुअली इस पॉइंट से यहाँ पर डिस्टेंस था ना इसलिए हो गया। हम कुछ देर बाद इसको फिर से ठीक कर सकते हैं। कैसे ठीक कर सकते हैं मैं दिखा दूंगा। ओके, फिर से तो मैं एकदम बारी बारी से पूरा यहाँ पर ट्रिम करती हूँ, इसको भी मैं ट्रिम कर दूंगा, इसको भी हाँ यार ट्रिम कर दे यार। ओके, यहाँ पर इन दोनों को अगर ना भी करो तो भी चलेगा, पर कर दो। यहाँ पर क्लिक करो, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करूँगा, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करूँगा, हाँ यस कर दो, यहाँ पर क्लिक करूँगा, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करूँगा, उसके बाद इस यहाँ पर और यहाँ पर हो गया हमारा काम। अच्छा यहाँ पर अच्छा हाँ ठीक ही है। उसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, ये भी हो गया। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करूँगा, हाँ कर दो। उसके बाद यहाँ पर क्लिक और यहाँ पर भी हाँ पूरा ट्रिम हो गया। और ये जो यहाँ पर गड़बड़ हो गया, इसको इसको सॉल्यूशन क्या है, अगर तुम यहाँ पर डायरेक्टली तुम इसको एग्जिट कर दोगे ना तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके, मैं कंट्रोल दबा के मिडिल माउस से थोड़ा एडजस्ट कर रहा हूँ। एक्चुअली हमें यहाँ पर फिर से वो सारे रेडियस वगैरह देना होगा। जैसे मैं एक का दिखा देता हूँ, बाकी सारा तुम टाइम कर लो। यहाँ पर मैं सिलेक्ट करके मैं अगर इसको खींचूंगा तो देखो यहाँ पर रेडियस, यहाँ पर रेडियस कितना मांग रहा है, रेडियस इसको मैं क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद अच्छा डायमीटर 12 था तो रेडियस तो 6 ही होगा, तो मैं डायरेक्ट यहाँ पर एंटर मारूंगा। उसके बाद मैं यहाँ पर इस वाले को भी यहाँ पर भी सिलेक्ट करके यहाँ पर ऐसे खींच लूँगा। खींचने के बाद यहाँ पर भी क्लिक करूँगा। अच्छा यहाँ पर ऑटोमेटिक समझ चुका है तो कोई बात नहीं, यहाँ पर हम नहीं देंगे। उसके बाद इसका जो रेडियस है ये भी यहाँ पर दे दो, यहाँ पर ऐसे खींच लो। खींचने के बाद यहाँ पर रेडियस वगैरह, अरे भाई यहाँ पर ऐसे खींच लो। उसके बाद यहाँ पर ऐसे क्लिक करो। क्लिक करने के बाद यहाँ पर डायमीटर दिया है, डायमीटर दिया है 54, तो 54 बाई टू करूंगा तो इसका रेडियस 27 दिखाएगा, पर यहाँ पर 30 दिखा रहा है। अच्छा अंदर वाले का है, कोई बात नहीं, बाहर वाले का तो 60 था, तो यहाँ पर मैं 30 दिखा, 30 ऑलरेडी, हाँ तो यहाँ पर मैं एंटर मारूंगा। एंटर मारने के बाद ये भी ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया है, हमें करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद देखो ये पूरा आधा ब्लैक हो चुका है फिर से। उसके बाद हमें ऐसा ऐसा करके करते सभी का देना होगा। ओके, उसके बाद और कुछ यहाँ पर बाकी है क्या, इन दोनों का पॉइंट डिस्टेंस मैंने दे दिया यहाँ पर, और क्या हिल डुल रहा है। उसके बाद हम इसका एक बार डायमेंशन देकर देखते हैं। यहाँ पर हम क्लिक, तुम्हें ना ऐसे ढूंढना पड़ेगा कि क्या पर क्या प्रॉब्लम हो सकता है। सेंटर इसको इसके मारो, इसको मारने के बाद इस लाइन को क्लिक करके इस तरफ ले आके ऐसे यहाँ पर ऑलरेडी 15 दिया हुआ है, solidworks को पता है, मतलब यहाँ पर भी नहीं, तुम सारे को ऐसे देखते रहो कि क्या क्या करना है, तो मैं देख देख कर कर देता हूँ। तो मैंने अभी अभी थोड़ी देर देखा कि इसको मैं जब हिला है ना तो एक्चुअली ये हिल रहा है। तो मैं क्या करूँगा, ये जो आर्क है इस आर्क को मैं सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद कंट्रोल दबा के इस आर्क को भी सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद यहाँ पर इस वाई एक्सिस को सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद इसको मैं अगर यहाँ पर सिमेट्रिक कर दूँ तो देखो यहाँ पर मेजर यहाँ पर ब्लैक हो चुका है। ओके, मैं अभी अभी इसको हिला कर देखा कि ऑलरेडी ये हिल रहा है, मैंने सोचा ये कैसे हो सकता है। उसके बाद ये देखो ये पूरा एकदम कांस्टेंट हो चुका है, मतलब और कोई झमेला ही नहीं है। तो हम इन सभी पर ए ही अप्लाई कर देते हैं। कंट्रोल और शिफ्ट दबा के थोड़ा सा एडजस्ट करके मैं इस आर्क को सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद फिर से कंट्रोल दबा के इस आर्क को सिलेक्ट करूंगा। उसके बाद हम इस लाइन, इस एक्सिस को भी सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम इसको यहाँ पर सिमेट्रिक कर दे। सिमेट्रिक करने से उसके बाद हम इसको टिक करते हैं, देखते हैं ब्लैक होता है कि नहीं। अच्छा यहाँ पर ब्लैक नहीं हुआ, मतलब यहाँ पर हमें अच्छा रेडियस देना होगा, तो अलग अलग करके सभी का यहाँ पर रेडियस देना पड़ेगा क्या? हमने तो यहाँ पर डायरेक्ट कर दिया था, कोई बात नहीं, हम यहाँ पर थोड़ा सा फिट टू विंडो करके देख लेते हैं। यहाँ पर इसका 6 रेडियस था, तो हम इसको क्लिक करके इस तरह से खींच कर यहाँ पर हम देखते हैं 6 देकर देखता हूँ होता है कि नहीं। यहाँ पर 6 देकर हम यहाँ पर एंटर मारते हैं, देखता हूँ ब्लैक अगर होगा तो मैं पूरा यहाँ पर इक्वल कर दूंगा। ओके, इसको मैं यहाँ पर टिक मारता हूँ, टिक मारने के बाद नहीं है, ब्लैक नहीं हुआ, मतलब यहाँ पर और भी कुछ देना पड़ेगा। उसके बाद मैं, मुझे यहाँ पर प्रॉब्लम समझ में आ चुका है। यहाँ पर मैं ए वाला रेडियस मैंने अभी अभी दे दिया है। ओके, ये वाला रेडियस यहाँ पर दे दो। ओके, उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको सिलेक्ट करूँगा, ये जो छोटी सी जगह यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद मैं इसको टेंजेंट कर दूंगा। टेंजेंट करने के बाद देखो यहाँ पर देखो ये भी ब्लैक हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर भी ट्राई करता हूँ, यहाँ पर भी टेंजेंट करके देखता हूँ कि ये भी यहाँ पर क्या हो जाता है ब्लैक। यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद यहाँ पर टेंजेंट पर क्लिक करूँगा, उसके बाद टिक मार के मैं हाँ ये भी पूरा ब्लैक हो चुका है। ओ माई गॉड, ये तो बहुत ही आसान सा चीज़ है। तो मैं हर हर एक पर यही यहाँ पर अप्लाई कर देता हूँ। इन दोनों को भी मैं सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद टेंजेंट करूँगा, उसके बाद थोड़ा सा जूम इन करके इस पोर्शन को भी यहाँ पर मैं टेंजेंट करके यहाँ पर सिलेक्ट करके इसको भी मैं टेंजेंट कर देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर टिक मार दो, टिक मार के इसके मारो, यहाँ पर सही नहीं हुआ क्या, टेंजेंट था। अच्छा यहाँ पर रेडियस नहीं दिया है तो रेडियस हम भी दे देते हैं। यहाँ पर हम यहाँ पर स्मार्ट डायमेंशन को लेकर यहाँ पर क्लिक करके बाहर की तरफ खींचो, यहाँ पर शायद सिक्स होगा। यहाँ पर अगर क्लिक करके तुम यहाँ पर एंटर मार दो। ओके, यहाँ पर क्लिक करके एंटर मार दो। उसके बाद यहाँ पर इसको टिक मारो, यहाँ ये देखो यहाँ पर पूरा यहाँ पर ब्लैक हो चुका है। ओ माय गॉड, बहुत ही अच्छी बात है। इस तरफ भी शायद वही करना होगा, पहले हम इस तरफ कर लेते हैं। आ, अच्छा हम सिमिलर कर देंगे जो भी हो। हम यहाँ पर इसके मारते हैं, इसके मारने के बाद इस यहाँ पर भी हम ऐसे सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर भी टेंजेंट करेंगे। टेंजेंट करने के बाद हम इसके मारते हैं, उसके बाद यहाँ पर भी हम, अच्छा ये डायरेक्ट ही हो चुका है तो फिर हमें टेंजेंट करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, एकदम परफेक्ट लग रहा है, एकदम परफेक्ट। ओके, तो इस तरह से तुम फुल्ली डिफाइन कर सकते हो। तो मैं जल्दी जल्दी से इस तरह भी कर लेता हूँ। तो यहाँ पर हम इसको करेंगे, थोड़ा सा देख, मतलब तुम्हें सोचने में समय लगता है कि एक्चुअली यहाँ पर डिफाइंड क्यों नहीं है। अच्छा यहाँ पर क्या दिखा रहा है, SolidWorks दिखा रहा है कि तुम्हें पता है, अच्छी बात है। तो हम यहाँ पर इसको टेंजेंट नहीं करेंगे, डिलीट कर देते हैं। ओके, तो डिलीट करके हम यहाँ पर सिर्फ यहाँ पर रेडियस दे देते हैं। रेडियस यहाँ पर क्या दे, क्या देंगे, यहाँ पर हम ये रेडियस वाला लेंगे, यहाँ पर क्लिक करके इस तरह मांगेंगे। उसके बाद यहाँ पर सिक्स, तो यहाँ पर क्लिक करके हम यहाँ पर एंटर मार देते हैं। एंटर मार देते हैं। एंटर मारने के बाद नहीं, फिर भी नहीं हुआ, मतलब यहाँ पर और कुछ यहाँ पर टेंजेंट करना है शायद। यहाँ पर हम क्लिक करके यहाँ पर टेंजेंट करके देखते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर टिक मारते हैं, टिक मारना ही हो नहीं हुआ। उसके बाद फिर से यहाँ पर जूम करो, जूम करने के बाद कुछ तो गड़बड़ है। यहाँ पर टेंजेंट एक बार करके देखता हूँ। ओके, यहाँ पर अगर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पर टेंजेंट पर क्लिक करूँगा तो उसके बाद यहाँ पर हम आ, इस टिक मार के मैं इसके मारता हूँ, नहीं फिर भी नहीं हुआ, क्या प्रॉब्लम है। अच्छा, यहाँ पर भी टेंजेंट करूँ क्या, यहाँ पर इस तरफ से नहीं, हम ग्रीन सिलेक्शन करेंगे। ग्रीन सिलेक्ट क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी टेंजेंट करेंगे। टेंजेंट करने के बाद नहीं, अच्छा हाँ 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 हो गया हो गया हो गया। ओके, तो ये, ये यहाँ पर करना बाकी था, कोई बात नहीं, तो ये एकदम पूरा हो गया। थोड़ा सा देख देख कर करना, मैंने थोड़ा सा पाँच मिनट लिया जब यहाँ पर पूरा गायब हो चुका था, ब्लू हो चुका था, तो मैं एक बार माउस से हिला कर देखा कि क्या हिल रहा है। उसके बाद थोड़ा सा सोचा, यहाँ पर मैं क्लिक करके यहाँ पर सारे डायमेंशन को ऑन किया, मतलब सारे रिलेशन को ऑन कर, रिलेशन ऑन करने के बाद देखा कि कहाँ कहाँ क्या रिलेशन है, उसके बाद मैंने ठीक से किया। तो इस तरह से तुम्हें थोड़ा सा टाइम देना होगा, टाइम देने के बाद देखो हो गया। उसके बाद मैं यहाँ पर एग्जिट स्केच करूँगा। एग्जिट स्केच का हमारा फुल्ली डिफाइंड हो चुका है। एग्जिट स्केच करूँगा। एग्जिट स्केच करने के बाद यहाँ पर शायद यहाँ पर डायरेक्ट ही एक्सक्लूड हो जाना चाहिए, क्योंकि हमने एक्सक्लूड से ही शुरू किया था। हाँ डायरेक्ट हो गया। एक बार थिकनेस वगैरह तो कुछ है नहीं तो हम खुद के हिसाब से थिकनेस देकर यहाँ पर टिक मार देते हैं। ओके उसके बाद अंदर की तरफ़ एक बार क्लिक कर दो। तो देखो ये हमारा ड्राइंग पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो स्के थिकनेस पर ध्यान मत दो, यहाँ पर स्केच ही रियल था। मतलब स्केच तुम कितना अच्छी तरह से कर सकते हो, फुल्ली डिफाइंड कैसे कर सकते हो, वही यहाँ पर देखने वाली चीज़ थी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट असाइनमेंट पर। नेक्स्ट असाइनमेंट डे वाला है और इससे हम बीच पर और भी कुछ यहाँ पर जोड़ देंगे। ये वाला ही वीडियो देखना और उससे पहले भी बहुत अमेजिंग अमेजिंग से चीज़ किया था। ओके, ये वाला तो करने में मतलब हो ही गया था। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। आज के लिए बाय बाय।